हेलो दोस्तों, technoguidance चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज की वीडियो बनाएंगे हम LIC life insurance corporation का app, Google app. Google app में जाएंगे हम, मीन्स अगर आप प्ले स्टोर में जाते हैं, प्ले स्टोर से LIC का जो ऐप है इसे हम डाउनलोड करेंगे और उसके बाद इसके फीचर्स को जानेंगे। एक छोटे से ऐप में, मोबाइल ऐप में आप कितनी सारी फीचर्स, कितनी सारी सुविधाएं ले सकते हैं, वो मैं आज आपको इसके बारे में बताऊंगा। दोस्तों पहले आवाज़ की क्वालिटी समझ लेते हैं कि कहीं कोई किसी तरह की प्रॉब्लम तो नहीं है, आवाज़ क्लियर हो जाए ताकि आपको मेरी आवाज़ पूरी तरह से सही तरीके से सुनाई दे और कोई परेशानी न हो। दोस्तों दोस्तों LIC हर किसी के पास होता है, हर कोई उसी से जुड़ा हुआ है और वो चाहता है कि वो सारे शेड्यूल को, अपने पेमेंट को, प्रीमियम को एक ही कैलेंडर, एक शेड्यूल में ले आए ताकि रिमाइंडर, पेमेंट से रिलेटेड कोई भी इशू हो तो वह उसे सही टाइम पे ट्रैक कर सके। इसीलिए LIC की जो वेबसाइट है इसे मोबाइल के ऐप में बना दिया गया है और इसे आप google play store से आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। तो आगे चलते हैं दोस्तों, यहाँ पे देख रहे हैं आप एक दो तीन चार, know our product, quick service, register portal, new user registration. Register portal users में जाएंगे और यहाँ पे एम पी I N दिया गया है, तो आप इसके तरह से एम पी I N में आप अपने आप को रजिस्टर्ड करो और आगे बढ़ते हैं दोस्तों। अब आप यहाँ पे देख रहे हैं पॉलिसीज़ हैं, self policies, spouse policy, child policies, all policies. अभी जितने भी आपके कंसोलिडेटेड पॉलिसीज़ हैं वो एक साथ आप एक ही बार में अपने शेड्यूल वाइज यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों। प्रीमियम ड्यू फ्रॉम और जो भी हैं कैलेंडर ईयर के हिसाब से, फाइनेंशियल ईयर के हिसाब से जो भी आपके पॉलिसीज़ हैं उसका सारा शेड्यूल यहाँ पे अवेलेबल है विथ ड्यू डेट, किस ड्यू डेट पे कैसे कब आपको पे करना है, कैसे पे करना है, वो सारी डिटेल्स आपको एक ही समय पे यहाँ पे कैलेंडर के हिसाब से मिल जाता है। अपनी सेल्फ पॉलिसीज़ हैं, आपका सारा डेटा यहाँ अवेलेबल है, कैटेगराइज वाइज कर सकते हैं। चाइल्ड पॉलिसीज़ हैं उस तरह से कंसोलिडेट देखना है, सारी पॉलिसियाँ विथ डेट आप यहाँ से देख सकते हैं दोस्तों। बैक करते हैं, ये वाला हिस्सा पॉलिसीज़ के डिटेल्स का है। माय ऐप में चलते हैं हम, तो यहाँ पे नो अवर प्रोडक्ट, यहाँ पे हम सारी चीज़ें प्राप्त करते हैं। जो भी LIC के नए प्लान्स, पॉलिसीज़ और जो भी डिटेल्स हैं वो यहाँ पे नज़र आते हैं दोस्तों। तो वो मैं देखता हूँ, बाद में आपको और क्लियर करता हूँ। बेसिक सर्विसेज हैं, बेसिक सर्विसेज में इंपॉर्टेंट है ऑनलाइन पेमेंट रिसीट। जो जो पेमेंट हमने इस फाइनेंशियल ईयर में किया है वो सारे रिसीट्स आप यहाँ से एक ही बार में डाउनलोड कर सकते हैं, देख सकते हैं और उसे यहाँ पे नीचे डाउनलोड दिया है, यहाँ से आप सारी रिसीट्स ले सकते हैं अपने इनकम टैक्स से प्रूफ के लिए, आपके अपने टैक्स एग्जम्पशन के लिए और जो भी आपने इन्वेस्टमेंट प्रूफ शो किए हुए हैं, डिक्लेरेशन दिया है, उसके लिए आप यहाँ से डाउनलोड रिसीट कर सकते हैं दोस्तों।
ऑनलाइन पेमेंट रिसीट का है, प्रीमियम कैलेंडर, कोई भी आपका जो भी ड्यू है, शेड्यूल है, उसके सारे हमें अमाउंट्स विथ डिटेल चेक पे वो सारा जो भी कैलेंडर है वो यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों। पॉलिसी शेड्यूल है, कब कैसे किस समय कितने अमाउंट का है उसे आप सेपरेटली यहाँ पे पॉलिसीज़ अपनी डिटेल आप यहाँ से ले सकते हैं और उसे डाउनलोड भी कर सकते हैं। आगे चलते हैं, पॉलिसी स्टेटस में जाएंगे और यहाँ पे जो हमने पहले देखा था वही सारी चीज़ें हम यहाँ पे फिर से देख सकते हैं। ऐड न्यू पॉलिसीज़, कोई नई पॉलिसीज़ हुई हैं आपकी, ऐड हुई हैं, यहाँ पे आप उसे ऐड करिए और उसे डन करिए तो आपकी पॉलिसी आपके शेड्यूल के हिसाब से आपके लिस्टिंग में ऐड हो जाती है दोस्तों। क्लेम स्टेटस उसे जानिए, क्लिक करिए, मैच्योरिटी बेनिफिट जानिए और भी बहुत कुछ एक एक करके क्लिक करते हैं और अपने पॉलिसीज से रिलेटेड मैच्योरिटी डिटेल्स और भी कुछ आप यहाँ से जान सकते हैं दोस्तों। Add new policy, claim status हो गया, लोन स्टेटस है, किसी से रिलेटेड अगर लोन है किसी पॉलिसीज़ में कवर होता है वो भी आप यहाँ से जान सकते हैं। The option provides you and details of existing loan avail under a policy. The option has a network dependency for display relevant information. Unable to face this because इसमें ऐसा कोई लोन की क्लेम किया नहीं गया है, इसकी वजह से वो वहाँ पे दिखाई नहीं देगा। पॉलिसी प्रीमियम पेड स्टेटमेंट है, आपने जितने इस फाइनेंशियल ईयर में पेमेंट किए हैं उसके सारे स्टेटमेंट आप यहाँ से कलेक्ट कर सकते हैं। जनरेट अब वन स्टेटमेंट, अब मैं यहाँ पे सिलेक्ट ऑल करता हूँ और यहाँ पे जनरेट स्टेटमेंट करता हूँ और इसे चेक करता हूँ तो देखिए एक पूरा स्टेटमेंट आपके पॉलिसीज़ का यहाँ पे दिखाई देता है दोस्तों इस तरह से। तो एक ही टाइम में आप सारे स्टेटमेंट को एक सिंगल स्टेटमेंट में जितनी भी पॉलिसीज़ होंगी वो सारी एक स्टेटमेंट में आ जाती हैं फाइनेंशियल ईयर के हिसाब से, और आप इसे अपने कंप्यूटेशन में इनकम टैक्स रिलेटेड डॉक्यूमेंट्स को और अपने रिटर्न्स फाइल करते समय इसे प्रूफ के तौर पे इस्तेमाल कर सकते हैं। ये बहुत ही अच्छा एक बेनिफिट वाला जो मैं अब तक मैं भी इसे प्रेफर करता हूँ और मैं यही स्टेटमेंट प्रिंट लेता हूँ और अपने इनकम टैक्स की फ़ाइल में शो कर देता हूँ। तो एक ही स्टेटमेंट में आपकी सारी पॉलिसीज़ कवर हो जाती हैं इस तरह से दोस्तों। बैक होते हैं और भी पीछे जाते हैं और यहाँ रिवाइवल कोटेशन कुछ है तो वो नज़र आता है दोस्तों। बेसिक सर्विसेज कवर होती हैं, ऑनलाइन पेमेंट करिए, रिन्यूअल पेमेंट प्रीमियम के ज़रिए, लिंक्ड हेल्थ है, कुछ है यहाँ पे बताता no premium due policies available, अगर है तो अवेलेबल होंगी तो वो यहाँ पे रिफ्लेक्ट करेंगी। एडवांस प्रीमियम पेमेंट कर सकते हैं, टॉपअप प्रीमियम है, लोन इंटरेस्ट पेमेंट है और साथ में हम और भी इंफॉर्मेशन हासिल कर सकते हैं। तो इस तरह से हम इस चीज़ को समझ सकते हैं दोस्तों और आगे बढ़ सकते हैं। लोन स्टेटमेंट में चल रहे हैं हम और उसे हम कोशिश करते हैं पूरा।
कंटिन्यू करते हुए लोन रीपेमेंट कुछ है, पॉलिसी सिलेक्शन करेंगे, कहीं कुछ है लोन पर्टिकुलर पेमेंट प्रोसीड करते हैं, पॉलिसी से रिलेटेड अगर कुछ है जो लोन रीपेमेंट के लिए होता है वो हम यहाँ से कर सकते हैं दोस्तों। ये हो गया प्रीमियम सर्विसेज, सर्विस रिक्वेस्ट है, कुछ सर्विस रिक्वेस्ट देना चाहते हैं, कहीं कुछ पॉलिसी से रिलेटेड आपको कुछ कहना है, समझना है, जानना है, वो आप यहाँ से सर्विस रिक्वेस्ट दे सकते हैं, अपने ट्रैक भी कर सकते हैं। दिए हुए रिक्वेस्ट को ट्रैक करने के लिए हम यहाँ पे ये चीज़ें करेंगे। एम पी I N है, request new M P I N, जो अगर हम ओ टी पी देना है, पासवर्ड देना है, उसे चेंज करना है, उसके ज़रिए हम ये चीज़ें कर सकते हैं दोस्तों। ग्रीवेंस, कहीं कुछ ग्रीवेंस है, ये ग्रीवेंस का स्टेटस क्या है, जो आपने कंप्लेंट्स दी थी, जो आपने डिटेल्स दिए थे उसके बारे में वो कहाँ पे पहुँचा है, किस तरह के डिटेल्स होंगे, कैसे भरे जाएंगे, फॉर्म क्या होगा, उसके रजिस्टर कैसा करना है, वो सारी चीज़ें हमें यहाँ से मिलती हैं दोस्तों। प्रोफाइल मैनेजमेंट में अपडेट प्रोफाइल करेंगे, अपने डिटेल्स को भरेंगे, यहाँ पे ब्यौरा देंगे, अपने पर्सनल डिटेल्स भरेंगे और उसे कंप्लीट करेंगे। अपडेट प्रोफाइल, चेंज पासवर्ड है, अपने तरीके से आप उसे अपनी चॉइस से चेंज कर सकते हैं। जेनरिक सर्विस है, प्रीमियम कैलकुलेटर वो है। आगे बढ़ते हैं और फिर डॉक्टर लोकेटर, प्रीमियम लेते समय इंश्योरेंस की पॉलिसी, नई पॉलिसियां लेते समय हमें कभी भी डॉक्टर मेडिकल इसकी ज़रूरत होती है, रिपोर्ट की ज़रूरत होती है, मेडिकल टेस्ट की ज़रूरत होती है, टेस्ट सर्टिफिकेट की ज़रूरत होती है, फिटनेस सर्टिफिकेट की ज़रूरत होती है। उस वक्त डॉक्टर लोकेटर आपके आसपास यहीं पे जहाँ पे आप रहना चाह रहते हैं, जहाँ से आप नियरेस्ट लोकेशन पे जाते हुए पॉलिसी हो, अपने L I C office related और ब्रांच प्लस डॉक्टर को ट्रैक करना चाहते हो अपने पॉलिसी को रिलेटेड बातें कर, कर समझने के लिए, वो आप यहाँ से कर सकते हैं। Office locator, near by branch code कहाँ कैसा है, वो सारी चीज़ें आप अपने तरीके से यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं। ब्रांच ऑफिस, डिविजनल ऑफिस, ठीक है दोस्तों, ऑल ये सारी चीज़ें हम यहाँ से हासिल करते हैं दोस्तों। ये हो जाता है। उसके बाद हम सीधे डैशबोर्ड की तरफ चलते हैं। डैशबोर्ड में दिखाया गया है टोटल सेल्फ पांच पॉलिसीज चल रही हैं, premium paid statement, select the year, जो ईयर चल रहा है उसकी हम यहाँ से
पॉलिसी के स्टेटमेंट को समझ सकते हैं। देख रहे हैं दोस्तों 2021 ये सारी पॉलिसीज़ जो हैं इस तरह से हम भी हम स्टेटमेंट ले सकते हैं दोस्तों। तो ये बेसिक सर्विसेज हैं, इतनी सारी जो कवर हो जाती हैं एक ऐप में और LIC आपके मुट्ठी में, यानी सारी चीज़ें आप अपने पॉलिसी को बेहतरीन तौर पे ईजीली और अपने समय पे रिमाइंड हो जाता है, देख लिया जाता है, समय मिल जाता है चेक करने के लिए और उस पॉलिसी को हैंडल करने के लिए ईजीली आप इस ऐप के ज़रिए इसे बेहतरीन तौर पर चला सकते हैं दोस्तों। तो इतने सारे चीज़ें, इतने सारे फीचर्स हमें एक ही बार में मिलते हैं दोस्तों। आप इसका इस्तेमाल करिए, देखिए बहुत ही बेहतरीन है, वेरी इजी हैंड हैंडी है, आप बेहतरीन तौर पे इसे चेक कर सकते हैं। यहाँ से पॉलिसीज़ ऐड कर सकते हैं, मैंने पहले कह दिया था आपको, वो भी आप यहाँ से कर सकते हैं दोस्तों। तो इस तरह से आप दोस्तों अपने LIC की पॉलिसी को एक ही ऐप में कवर करिए। फैमिली की आपकी जितनी पॉलिसीज़ हैं अपने फैमिली से रिलेटेड वो सारे एक ही जगह में कॉम्पैक्ट करिए, लाइए और साथ साथ ऑनलाइन पेमेंट भी करिए, रिमाइंडर मिलेगा, सब चीज़ आपको इस ऐप के ज़रिए मिलता है दोस्तों। बहुत ही अच्छा है, बेहतरीन है, मैं भी इसे इस्तेमाल करता हूँ, मैं भी इसे बेहतरीन तौर से समझता हूँ और अपने सिस्टमेटिक शेड्यूल के हिसाब से एक भी पेमेंट को मैं इसमें डिले नहीं करता हूँ, टाइम पे भरता हूँ और सारे पेमेंट को मैं अपने सही टाइम पे भरते हुए इसे क्लियर करता हूँ, क्योंकि सारे डेट्स यहाँ पे दिखाए गए हैं। आप राइट हैंड साइड में देखोगे प्रीमियम ड्यू फ्रॉम, ये सारी चीज़ें यहाँ पे कवर हो रही है। अब जो भी आगे की हैं उसे मैं टाइम पे भरने की कोशिश करूँगा और उसे कवर करूँगा। तो दोस्तों इस LIC की आप यह ऐप अपने मोबाइल में रखिए, समझिए, जानिए और ये आपके लिए डेफिनेटली फ़ायदेमंद होगा। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में कुछ ऐसे ही दिलचस्प और बेहतरीन इन्फॉर्मेशन और वीडियो के साथ। और साथ-साथ मैं आप सभी दोस्तों से फिर से दरख्वास्त करूंगा कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं और आने वाली वीडियो की अपडेट सदा आपको मिलती रहेगी। यही मैं कोशिश करता हूं, यही मेरी ज़रूरत है, यही मेरी कोशिश हमेशा रहती है दोस्तों आपको बताने की। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। Thank you.